जिला कवर्धा बुलाक पंडरिया से 20 किलो मीटर दूरी पर ग्राम दमगर जुगरापारा में 30 बैगा आदिवासी परिवार निवास रत हैं तीन वर्षा से वहां के अंगनबाडी केंद्रा में साइका नहीं होने के कारण वहां के छोटे-छोटे बच्चों को अंगनबाडी केंद्रा जाने के लिए बहुत परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है आपके कितना बच्चा है? दो बच्चे है इसकूल जाते हैं? अंगनबाडी जाते है? नहीं जाओ है आपके गाओं में कपसे अंगनबाडी केंद्रा है? दस बारा साल से है दीदी अंगनबाडी केंद्रा में कपसे साहिका नहीं है? तीन साल से दीदी तीन साल से साहिका नहीं है तो आपके बच्चा लाग खाना कौन बना थे? इस विडियो को साथ आट महा पहले बनाई गई थी और गाउं के लोगों के साथ प्रियोजना अधिकारी अंजुनायक के पास प्रियोजना कारियलाए कुई गए और ग्राम दमगर के अंगनबाडी केंद्र में साहिका निक्ती करवाने के संबंद में बात कर और साथ आट महा बाद साहिका निक्ती करवा दिया गया आप कब से निक्ती हुई हैं? यहां महना पंद्र हुए है अब नौ बजे तक जाके इसकुल बर्लग खुल थूँ जाड़ू लगा थूँ आगी लगा थूँ बरतन औरतन साप कर थूँ पानी भर थूँ उकी बाद लेका बलाय बर जा थूँ लेका मन्निया टिनल पाके भी ला थूँ उकी बाद फिर अब मेडम मनला भी बहुत सहलियत हो गई से मुराने के बाद अब पढ़ाई भी कर थे लेका मनला अर अपनों भी लिखाई पढ़ाई ओला फुरसत मिले है ता अब मन अब बहुत अच्छा लगी से मैं इंडिया अनहट को धन्यमाद देती हूँ इंडिया अनहट द्वारा पहल करने से ग्राम दमगड के लोगों पे इंपेक्ट है आया वहाँ के छोटे-छोटे बच्चे अंगनबाडी कार्या करता गाहों के लोग बहुत खूस है मैं दिना गनवीर ग्राम दमगड बुलाग पंडरिया जिला कवर्धा चातिसगड इंडिया अनहट के लिए अलाग प्राम दमगड़ एक बच्चे दिला बादे की लिए अन्वाटाऋ इंग अनला च्छेड थास्ब्स भावडरी अन्वाटा प्राम